Doston Yeh Hai 2023 Hero Splendor Plus और आज की इस वीडियो में हम इसके कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, प्राइस, माइलेज, फीचर, स्पेक्स और आपके जितने भी सवाल हैं इससे रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर होंगे। comment करके भी आप पूछ सकते हैं और चैनल सब्सक्राइब कीजिए तो अपडेट आपको मिलते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Atul Dwivedi, आप देख रहे हैं indigenuine auto YouTube channel. दोस्तों बिना किसी विलंब के आइए करते हैं प्रारंभ। दोस्तों शुरू करते हैं इसके लुक्स और डिज़ाइन से। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, लुक और डिज़ाइन में आपको चेंजेस नहीं मिलने वाले हैं और ना ही यहाँ पे इसके कोई फीचर्स में आपको चेंजेस मिलेंगे। जो आपको बी एस सिक्स जब लॉन्च हुई थी जैसी थी वैसे ही हैं। चेंजेस अगर मिलते हैं तो न्यू स्टिकर्स वगैरह आ जाते हैं, बाकी इसमें आपको एक्सटेक भी देखने को मिल जाएगी तो उसमें आपको चेंजेस नज़र आएंगे। हालांकि यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, स्पेसिफिक बायर्स होते हैं स्प्लेंडर के। कुछ लोगों को पुरानी स्प्लेंडर पसंद है, वो ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाहते हैं, उनके लिए ये स्टैंडर्ड वाली स्प्लेंडर जो है वो अभी भी कंटिन्यू की गई है। और फ्रंट से देखेंगे तो फ्रंट में यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। Hero Splendor Plus की ब्रांडिंग मिल जाती है, हेलोजन हेडलैम्प के साथ ये बाइक आती है, टर्न सिग्नल इंडिकेटर्स बल्ब मिलते हैं जो कि बॉक्सी डिज़ाइन में आपको नज़र आएंगे। टैंक पे देखेंगे तो हीरो की ब्रांडिंग मिल जाएगी, थ्री डी लोगो मिलता है और स्प्लेंडर प्लस इसके साइड पैनल पर लिखा गया है। वहीं अगर दूसरी और वहीं अगर पीछे की तरफ देखेंगे तो पीछे भी आपको बॉक्सी शेप में इसकी जो टेल लैंप है वो मिल जाएगी, बल्ब है और टर्न सिग्नल इंडिकेटर्स भी आपको सेम आगे जैसे ही दिए गए हैं। ग्रैब हैंडल बार्स की डिज़ाइन देख सकते हैं, वो मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ हो सकती है, कुछ टाई आपको करना हो तो उस पर आप कर सकते हैं। सीट्स की क्वालिटी डिसेंट मिलती है, ज़्यादा वाइडर सीट्स नहीं है पर आपका काम चलने वाला है, लंबी आपको ठीक ठाक ये मिल जाएगी। तो आप मुझे comment करके बताइए इसकी डिज़ाइन आपको कैसी लगती है। ओवरऑल ये कम्यूटर बाइक है तो उस हिसाब से प्यारी सी लगती है और ये हंड्रेड सीसी कैटेगरी में आने वाली बाइक है, पर इसको आप देखेंगे तो एक सौ दस सीसी की बाइक लगेगी, यानी आपको छोटी बाइक तो है पर ये छोटी फील नहीं होती है। इसकी डिज़ाइनिंग आपको डेफिनेटली पसंद आने वाली है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं हम इसके फीचर्स की। तो देखिए यहाँ पे जो आपको टायर्स मिलने वाले हैं फ्रंट में वो एलॉय व्हील्स के साथ आने वाले हैं। साइज की बात करता हूँ तो 80 बाई 118 इंच का फ्रंट टायर मिल जाएगा, आगे पीछे ट्यूबलेस टायर्स मिलते हैं। टेलीस्कोपिक सस्पेंशंस के साथ ये बाइक आती है। ब्रेक्स यहाँ पे ड्रम मिल जाएंगे आगे और पीछे 130 मिलीमीटर के और इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम के साथ ये बाइक आपको देखने को मिल जाएगी। आईबीएस की यहाँ पे ब्रांडिंग भी मिलती है। मडगार्ड प्लास्टिक का मिलेगा और डिज़ाइनिंग लुक वाइज और यहाँ पे मडगार्ड की जो क्वालिटी है वो आपको डिसेंट मिलने वाली है। और रेयर की बात करता हूँ तो 80 बाई 118 इंच का रेयर व्हील मिल जाएगा, ट्यूबलेस वो भी आपको मिलने वाला है। रियर की बात करता हूँ तो swing arm with 5 step adjustable hydraulic shock absorbers देखने को मिलेंगे। बढ़ते हैं दोस्तों इसके डायमेंशंस की तरफ। तो यहाँ पे जो लेंथ है वो 2000 मिलीमीटर की है, विड्थ 720 मिलीमीटर की मिल जाएगी, हाइट 1052 मिलीमीटर की है।
व्हील बेस यहाँ पे 1236 मिलीमीटर का रखा गया है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी 9.8 लीटर्स की दी गई है। सैडल हाइट की बात करता हूँ तो 785 मिलीमीटर की मिल जाएगी। ग्राउंड क्लियरेंस डिसेंट है 165 मिलीमीटर की। कर्व वेट 112 केजी का आपको इसमें दिया गया है, तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है। अभी हम आते हैं दोस्तों इसके इंजन की तरफ और फिर बात करेंगे इसके माइलेज और इसके प्राइस की। तो यहाँ पे जो आपको इंजन मिल जाएगा वो 97.2 सीसी का एक air cooled 4 stroke single cylinder engine दिया गया है, जो कि एक OHC इंजन है। और ये जो बाइक है दोस्तों मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करती है 5.9 किलोवाट की एट 8000 RPM और मैक्स टॉर्क यहाँ पे मिलेगा 8.05 न्यूटन मीटर का एट 6000 RPM। और अगर आप इसको देखेंगे तो ये अब फ्यूल इंजेक्शन के साथ आती है और फ्यूल इंजेक्शन से फ़ायदा क्या रहता है कि जो आपकी एक्सेलरेशन होती है, जो डिलीवरी होती है पावर की फ्यूल की, वो काफ़ी ज़्यादा लीनियर होती है और आपको चलाने में भी ये स्मूदर फील होती है कार्बोरेटर के कंपैरिजन में। अभी अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों इसके प्राइसिंग की और इसके माइलेज की, तो देखिए सबसे पहले माइलेज बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि किसे इस बाइक को परचेज़ करना चाहिए, किसके लिए सूटेबल है, किसके लिए नहीं। तो देखिए अगर आप इसको इकोनॉमी में राइड करेंगे, अच्छी तरीके से चलाते हैं, तो आपको ये जो माइलेज देने वाली है वो आराम से 60 से 65 तक का माइलेज दे देगी किसी भी सिनेरियोज़ में। और अगर आप ज़्यादा रफ राइड करेंगे तो थोड़ा कम देगी, यानी 60 के क्लोज टू क्लोज दे सकती है आपको। और अगर आप इकोनॉमी में चलाएंगे, 40-60 के आसपास चलाएंगे, तो आपको डिसेंट माइलेज ये देने वाली है। अब बात करते हैं कि इसकी प्राइसिंग क्या है। तो देखिए यहाँ पे कई सारे वेरिएंट आते हैं। एक्स शोरूम प्राइस की बात करता हूँ तो यहाँ पे Splendor plus drum self cast लेना चाहेंगे, जिसमें सिर्फ ड्रम मिलेगा, आगे ड्रम ब्रेक है और सेल्फ है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा seventy two thousand four hundred twenty rupees ex showroom. I three S के साथ लेंगे तो seventy two thousand four sixty six rupees के आसपास। और यहाँ पे अगर आप सेल्फ के साथ लेना चाहेंगे जो कि 73,000 आपको 660 रुपीज़ के आसपास मिलेगी। और एक चीज़ और यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि जो ब्लैक एसेंट है वो थोड़ा आपको सस्ता मिलेगा, यानी जो ऑल ब्लैक है, और जो स्टिकर्स वगैरह के हैं तो उसमें स्टिकर्स की जो प्राइस है वो थोड़ा बढ़ जाती है। और ऑन रोड प्राइस की बात करता हूँ तो ये 86,000 से लेकर के आपको 89,000 तक मिल जाएगी। तो डिपेंड करता है आप कौन सा वेरिएंट चूज़ करते हैं यहाँ इस बाइक का। अब बात करते हैं कि किसे इस बाइक को परचेस करना चाहिए। तो देखिए अगर आपको daily to daily 50-60 kilometre ride करना है, आपको चाहिए एक बेटर माइलेज वाली बाइक, मेंटेनेंस उसका कम हो, उसके पार्ट्स ईजिली हर जगह अवेलेबल हो, आपको प्रॉब्लम ना हो ज़्यादा, उसमें आपको खर्चे की दिक्कत ना हो और उसी के साथ आपके बजट में आए, प्लस रिलायबिलिटी जो है वो सालों साल चलने वाली। कितने लोग हैं जो कि 20-20 साल पुरानी स्प्लेंडर यूज़ कर रहे हैं, तो उस हिसाब से भी आपके लिए एक ये अच्छी और खासी लॉन्ग ड्यूरेबल बाइक बन सकती है।
और जो जो मेरे सब्सक्राइबर्स मुझसे ये पूछ रहे थे कि भाई हमें एक्सटेक लेनी चाहिए या फिर ये स्प्लेंडर प्लस लेनी चाहिए, इसमें डिफरेंसेस क्या हैं, तो उसके ऊपर हमने एक ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, कंप्लीट वीडियो आप उसको देख सकते हैं। पर अगर मैं एक मोटा मोटा आपको बताता हूँ तो देखिए एक्सटेक आपको ज़्यादा इससे कॉस्टलियर मिलने वाली है। उसमें आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है जिसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन ऐड किया गया है और उसमें आपको क्या है कि मैसेज आएगा तो शो होगा कि मैसेज आया है, कॉल आएगी तो कॉल भी शो होगा कि कॉल आई है, यानी ये एडिशनल उसमें आपको चीज़ मिल जाती है। प्लस एक चीज़ और नोटिस करेंगे कि उसमें एलईडी डीआरएल्स को भी ऐड किया गया है ऊपर, जहाँ पे यहाँ स्प्लेंडर प्लस की ब्रांडिंग मिल रही है, ये जैसा कि फ्रंट में देख सकते हैं, उस जगह वहाँ पे आपको एलईडी देखने को मिलेगा। उसके ऊपर एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो हमने बनाई हुई है, रिव्यू भी किया है, तो वो भी आप देख सकते हैं। और जो नेक्स्ट चेंज है दोस्तों वो स्टिकर्स में है, उसके कलर्स में है। तो स्टिकर और कलर्स के चेंजेस तो आपको विजुअली मिलते हैं। प्लस एक चीज़ और उसमें बदलाव की गई है और वो ये है कि आपका जो फ्रंट टायर है वहाँ से इसके मीटर वायर को निकाल करके पीछे की तरफ शिफ्ट कर दिया गया है एक्सटेक में। अब उससे फ़ायदा क्या होता है कि आपका जो मीटर वायर है और उसमें जो मैकेनिज़्म लगा हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग ड्यूरेबल हो जाता है और जल्दी वेयर एंड टीयर नहीं होता है, यानी बार बार आपको उसको चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये डिफरेंसेस हैं जो कि इसमें मिलते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो आप उसके लिए जा सकते हैं, और अगर आपके बेसिक सारे फीचर्स चाहिए क्योंकि परफॉर्मेंस माइलेज वगैरह में कोई भी डिफरेंस नहीं है तो आप इसके लिए जा सकते हैं।
तो आप मुझे comment करके बताइए आपको ये बाइक कैसी लगी है। आपके जो भी डाउट हों आप comment करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।